नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर आपके अपने यूट्यूब चैनल पॉकेट ट्रेवलर पर आज की इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताएंगे कि अगर आप कोयमबटूर, उटी और कुन्नूर घूमने का प्लान कर रहे हैं तो कैसे आप इन जगहों को चार दिन में बजटली एक्स्प्लोर कर सकते हैं फुल आइटेनरी, फुल बजट और कुछ टिप्स बताएंगे जो हमने वहाँ पर एक्स्पिरियंस करें जिससे आपका ट्रेवल और आपकी ट्रिप इजी और एंजयेबल हो तो बने रहिएगा वीडियो की बिल्कुल एंड तक इसके बाद शायद आपको कोई भी वीडियो देखने की ज़रूरत ना पड़े तो दोस्तों आपको डेवन में अर्ली इन दा मॉर्निंग कोयमबटूर पहुँच जाना है इसके बाद कोयमबटूर पहुचकर आप यहाँ पर रेलवे स्टेशन के आसपास एक रूम ले लीजे रेलवे स्टेशन के पास आपको बजट स्टे मिल जाएगा 700 तो 800 इजी ले यहाँ पर फ्रेशन अप होईए फ्रेशन अप होने के बाद आप सीधा जा सकते हैं इशा फांडेशन आदियोगी दर्शन करने यहाँ जाने के लिए आप एक आटो भी बुक कर सकते हैं जो आप से 1000 रूट 1200 रूपेश चार्ज करेंगे अप एंड डाउन या फिर आप काब से भी डाइरेक्ट इशा फांडेशन तक बहुत सकते हैं और अगर आपको अपनी ट्रिप बजट फ्रेंडली रखनी है तो आप यहाँ से बस स्टेंड से डाइरेक्ट इशा फांडेशन की बस जाती है 60 रूपेश टिकट में तो आप यहाँ से बस लीजे और सीधा चले जाएंगे इशा फांडेशन आधी योगी तक या एक option और है आप यहाँ से एक स्कूटी रेंट पर ले सकते हैं काफी easily काफी vendors हैं जो स्कूटी रेंट पर दे देते हैं आपको कुछ number में description में दे दूँगा आप वहाँ से contact करके स्कूटी रेंट पर ले सकते हैं फिर आप यहाँ से 22 कूटी भी आधी योगी इशा फांडेशन तक जा सकते हैं वैसे इशा फांडेशन के रास्ते में आपको एक पेरूर पतिश्वर मंदिर दिखेगा आप इस मंदिर के भी दर्शन करें ये भी काफी बड़ा भव्य और बड़ी माननेता वाला मंदिर है इस मंदिर की टाइमिंग का थोड़ा ध्यान रखिएगा ये दिन में एक बज़े से चार बज़े तक क्लोज रहता है इसके बाद आप इशा फांडेशन में जाईए यहां पर आप सबसे पहले इशा फांडेशन के अंदर जाईए वहां पर बैद, कैमरा, कोई भी सामान अलाउड नहीं है तो यहां पर लॉकर रोम में जमा कीजिए उसके बाद आप इशा फांडेशन में अंदर जाईए अंदर आपको सूरे कुंड चंदर कुंड बिलेगा जिसमें आप चाहे तो डिप ले सकते हैं सूरे कुंड मेल्स के लिए है और चंदर कुंड फिमेल्स के लिए इसके बाद आगे आपको नंदी जी की विशालकाय मूर्ति दिखेगी जो की काफी भव्य है उसके बाद यहां लिंग भेर भी है, आप उनके भी दर्शन कीजिए इसके बाद आप अंदर ध्यान लिंगा के दर्शन कीजिए और उसके बाद आप बाहर आज़े फिर यहाँ पर 700 से 800 मिटर के डिस्टेंस पर आदी योगी है आप उनके दर्शन कीजिए वहाँ पर रात का light and sound show attend कीजिए जो की बेहत सुन्दर होता है उसके बाद आप वहाँ से auto, cab या bus या अपनी स्कूटी से वापस आजएए यहाँ पर last bus रात में 9 बजे चलती है Day 2 में early in the morning उठिये ये इस दिन पर आपको थोड़ी से traveling ज्यादा करनी पड़ सकती है तो इसलिए सुभह जल्दी traveling हो जाए क्योंकि दिन में बहुत ज्यादा धूप हो जाती है कोईंबटूर में इस धूप को avoid करने के लिए आप थोड़ा जल्दी उठिये मौर्निंग में कोईंबटूर बस स्टेंड से 7 बजे की ऊटी की बस पकड़िये और डाइरेक्ट आप ऊटी पहुँच सकते हैं यहां से ऊटी का फेर 70 रुपीज है और अगर आपको कोईंबटूर से ऊटी की डाइरेक्ट बस नहीं मिलती है तो आप यहां से मेटूपलायम की बस पकड़िये फिर मेटूपलायम से आपको ऊटी की डाइरेक्ट बस मिल जाएगी या फिर अगर आपने स्कूटी रेंट पर ली है तो आप उसी स्कूटी से बाय रोड ऊटी पहुँच सकते हैं अरली इन दा मॉर्निंग का एक बेनेफिट ये भी हो जाएगा कि आप उटी में उस दिन में भी जगह कुछ कवर कर सकते हैं आपका वो दिन वेस्ट नहीं जाएगा उटी पहुँचकर यहां पर आप एक स्टेव बुक कीजिए आप बस स्टेंड के पास स्टेव बुक कीजिएगा यहां पर आपको बजट होटेल्स मिल जाएगे उटी में बजट होटेल्स भी आपको थोड़े कॉस्टली पढ़ सकते हैं यहां पर आपको पर डे का 1500 to 2000 इसली लग सकता है एक ठीक ठाक स्टे के लिए अगर आप वीकेंड या फिर आप छुट्टियों में जा रहे हैं या सीजन के टाइम जा रहे हैं तो यह थोड़ा सा महंगा भी पढ़ सकता है और आप वीकडेज में जा रहे हैं तो यह आपको रेट थोड़ा सा सस्ता भी पढ़ सकता है और अगर आप solo traveler हैं और budget friendly trip चाते हैं तो यहाँ पर hostels भी हैं आप उन में भी dormitory में stay कर सकते हैं यह आपको 500-600 per day के हिसाब से पढ़ेगे आप यहाँ पर अपने stay तक पहुँचिए यहाँ पर अपना सामान रखिए fresh on up होईए और उसके बाद निकल जाएए उटी के local tourist spot को cover करने के लिए अगर आप सके सब्सक्राइब को इन जगों को cover कर सकते हैं लेकिन अगर आप सब्सक्राइब कर Gari Pr ditch party लेने का सोच रहे हैं तो आप ऐसा बिल्गुल भिना करें क्योंकि यहाँ पर SOTI नहीं मिलती है मिलती है रेकिन उनका price भी 1 पर टे का थाँजन्ट 6 1200 रहता है तो वो वर्थ नहीं है तो अगर आपके पास स्कूटी नहीं है यहाँ पर आप आप आटो से भी इन टूरिस प्लेसे को कवर कर सकते हैं जो आपसे पर डे का 1200 तू 1300 चार्ज करेंगे मैं एक आटो वाले का नंबर आपको दिस्क्रिप्शन में दे दूँगा आप उनसे कॉंटेक्ट कर सकते हैं या फिर अगर आप यहाँ पर आटो से नहीं तो यहाँ पर कैब से भी इन टूरिस प्लेसे को कवर कर सकते हैं कैब का पर डे का चार्ज 2300 तू 2500 वैरी कर सकता है Cap वाले का भी number में description में provide कर दूँगा आप वहां से go through कर सकते हैं वैसे यहाँ पर mini buses भी चलती हैं जो कि इन tourist places को cover कराती हैं लेकिन इनकी frequency बहुत कम है यह सिर्फ एक जगह से दूसरी जगह तक ही चलती हैं तो अगर आप budget friendly trip चाते हैं तो यह भी option opt कर सकते हैं अगर आप solo traveler हैं तो इसके बाद आप local tourist places cover करने जा सकते हैं आप सबसे पहले जा सकते हैं thread garden जिसका entry price 30 रुपीज है यहाँ पर अंदर जितने भी फूल, पौधे, पत्तियां सब हैं वो पूरी के पूरी thread से बनाई हुई हैं यह अपने आप में ही एक अनोखा garden है आप उटी जाका इसको visit कीजे और आप चाहें तो यहाँ से कुछ souvenir भी ला सकते हैं इसके बाद इसी के बिल्कुल opposite side है boat house आप वहाँ पर भी जा सकते हैं इसका entry price 20 रुपीज है यहाँ पर आपको ऊटी लेक दिखेगी जिसमें आप boating कर सकते हैं यहाँ पर भी different type of boatings हैं आप चाहें तो उसमें से कोई सी भी opt कर सकते हैं बाकी यहाँ पर बहुत ज्यादा swings वगेरा हैं जिनके की different different prices हैं आप अगर इनके चुके तो आप यह भी try कर सकते हैं इसके बाद आप यहाँ से जा सकते हैं डोड़ा बेटा पीक जो कि नीलगिरी मौंटेन का highest peak है इसकी entry price 10 रुपीज पर पर सन है और कैमरे का चार्ज अलग यहाँ पर अंदर जाकर आपको पूरा कोयमबटूर, मेटूपलायम और ऊटी शहर दिखता है जो कि बहुत सुन्दर लगता है यहाँ पर एक telescope point भी है आप telescope से भी इन जगों को देख सकते हैं जैसा कि आप सभी जानते हैं कि ऊटी अपनी टी और चॉकलेट के लिए पूरे इंडिया में famous है तो आप की पूरी की पूरा process दिखाया जाता है कैसे leaves से लेकर tea seeds बनाया जाते हैं और यहाँ पर आपको sample में 3-4 varieties की tea भी मिलती है आप वो भी try कर सकते हैं और यहाँ पर आप different type की teas भी अपने साथ खरीद कर ले जा सकते हैं ऐसे ही यहाँ पर chocolate factory भी है जिसमें पूरा चॉकलेट का process दिखाया जाता है और कुछ chocolate taste भी कराई जाती है आप चाहें तो यहाँ से भी कुछ chocolate खरीद कर अपने साथ ले जा सकते हैं इसके बाद आप जा सकते हैं बुर्गन टेमपल यह भी एक बहतरीन टेमपल है कूटी में जो की elk hill पर बना हुआ है अगर आप adventure activities के शौकिन है तो पर पर सन है और camera का charge अलग यहाँ पर आपको different type के roses मिल जाएंगे यह five story में बना हुआ एक garden है जो की बेहत सुंदर है और यहाँ पर आपको अलग ही महक आती है इसके बाद आप जा सकते हैं government botanical garden इसके entry price 50 रुपीज पर पर सन है बहतरीन botanical garden है यहाँ पर एक glass house भी है यहाँ पर अपना चखा से time spend करने के बाद आप जा सकते हैं St. Stephen's Church और उसके बाद आप अपने room पर आईए अपना dinner कीजिए और आप थोड़ा rest कीजिए दे थ्री में थोड़ा early in the morning निकलिए अपने room से morning 9 बजे के आसपास और उसके बाद आप पाइकरा route पर tourist places explore करते हुए जा सकते हैं आप सबसे पहले देखेंगे golf course उसके बाद आपको यहाँ पर कामराच सागर डैम देखेगा हम जब गए थे तो यहाँ पर पानी ना होने के वज़े से entry नहीं दी गई थी इसके बाद आप जाएंगे pine forest जिसकी entry 30 rupees per person है यहाँ पर बहुत ज्यादा बड़ा एक pine forest है जो की बहुत सुंदर आता है यह एक photogenic place है यहाँ पर आप थोड़ा आगे जाएंगे तो आपको यहाँ पर लेक दिखेगी जो की काफी शांत environment देती है आप यहाँ पर कुछ time इतना spend कर सकते हैं उसके बाद आप जा सकते हैं tree park जिसे 7th milestone shooting point भी कहा जाता है यहाँ पर यह park पूरे pine trees से यह भी भरा हुआ है काफी dense है यहाँ से आपको 6th milestone shooting point दिखता है जो की बहुत सुंदर लगता है काफी cynic view है इसके बाद आप जा सकते हैं when locked down natural trail hill जिसे 9th milestone shooting point भी कहते हैं इसका entry price 30 rupees per person है यहाँ पर आपको थोड़ा track करके ऊपर जाना है 400-500 meter और यहाँ से आपको पूरे नील गिरी mountain का बहतरीन view दिखता है और यहाँ से आपको डोड़ा गटा पीक भी दिखता है काफी बहतरीन view है यहाँ पर कई सारी movies की shooting हो चुकी है इसके बाद यहाँ से थोड़ा आगे जाकर आपको पाइकरा waterfall दिखेगा जो की बेहत सुंदर और beautiful waterfall है यहाँ पर when lockdown के बाद autos आगे नहीं जाते हैं अगर आपको पाइकरा जाना है तो आपके पास cab होनी चाहिए या फिर आपके पास अपना विकल हो सकता है ऐसे आप पाइकरा पहुच सकते हैं पाइकरा से थोड़ा आगे सेंट मॉनिका लेक पड़ती है आप उसको भी विज मत कीजेगा यहाँ पर frog rock भी दिखती है इधर से वापस ऊटी आते हुए आपको ऊटी डैम दिखेगा और उसके बाद आप यहाँ से जा सकते हैं करनाट का सीरी होटी कर चल गार्डन जो की one of the must visit place है उटी का यह बहतरीन एक गार्डन है इसका entry price 50 रुपीज पर परसन है अ गार्डन है modern architecture से यहाँ पर पीछे की तरफ आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको कई टी गार्डन भी दिखेंगे जो की बहतरीन व्यू देते हैं आप यहाँ पर अपनी फोटो क्लिक करवा सकते हैं वैसे यहाँ पर light and sound शो भी हो सकता है आगे उसकी preparation चल रही है हम जब ग नूर तक की toy train पकड़ी है इसके लिए आप IRCTC से pre booking करवा सकते हैं और अगर आपके पास pre booking नहीं है तो आप सवा साथ से साड़े साथ तक ऊटी के railway station पहुँच जाईए यहाँ से आपको 9 बजे की train की ticket मिल जाएगी अगर आप थोड़ा सा लेट होते हैं तो आपको फिर 12 बजे की train की ticket मिलेगे तो इसलिए आप सवा साथ से साड़े साथ उटी railway station तक पहुँच जाईए उसके बाद एक घंटे की बहतरीन scenic view वाली toy train की journey कीजिए toy train में कैसे आपको ticket मिल सकती है कैसे आप immediate ticket ले सकते हैं कैसे आप journey कर सकते हैं क्या कैसे निक वी होंगे इस पे हमने एक particular वीडियो बना दी है जो आपको eye button पर show हो रही होगी और इसका link भी हमने description में दे दिया है आप वहाँ से जाकर go through कर सकते हैं त इससे आप कुन्दूर की सारी tourist places cover कर सकते हैं इसमें आपको 2-3 घंटे लग सकते हैं ये auto आपसे 1200 रुपीज चार्ज करेंगे आप बाकी bargaining भी कर सकते हैं आपको एक auto वाले का number में provide खरा दूंगा description में आप उनसे contact कर सकते हैं और अगर आप कुन्दूर cab से घूमना चाते है तो आपको railway station के सामने ही cabs मिल जाएंगी जिनका price करीबन 2300-2500 रह सकता है और आप bargaining भी कर सकते हैं उनसे कुन्दूर में आप सबसे पहले जाएंगे church जो की एक काफी famous church है उसके बाद वहां से आप जाएंगे Sims Park जो की again एक बहतरीन garden है कुन्दूर में इसके बाद आप Wellington Gymkh जा सकते हैं उसके बाद आप डाइरेक्ट जा सकते हैं लैंप्स राव जो की एक photogenic place तो है ही और उसके साथ साथ यहां से आपको sleeping lady view भी दिखता है जो कि एक mountain की shape में है एक sleeping lady जैसे image प्रतीत होती है और यह mountain करनाटका केरला और तमिल नाडू के बिलकुल border पर है तीनों state को जोड़ती है यह वाली mountain इसके बाद आप यहां से high garden tea factory या singhara tea factory जा सकते हैं और उसके बाद आप yucalyptus oil factory और chocolate factory भी जा सकते हैं यहां पर आपको कुल्णूर strawberry form दे दिखने को मिलेगा आप वहाँ पर भी जा सकते हैं इसके बाद आप lady canning seat और dolphin nose viewpoint भी जा सकते हैं जो कि again ए experience देगा आपको आप इसे miss मत कीजेगा इसके बाद आपको auto वाले 66 song shooting location दिखाएंगे कराची waterfall और आप चाहें तो यहां से lost waterfall भी जा सकते हैं और एक hidden jam है कुल्णूर में जो है रेलिया डैम अप उसको विजिट कर सकते हैं यहां पर वैसे एक दो जगे और हैं जो कि train viewpoint दिखेगा आप उसको भी explore कीजिए वैसे कुनूर की और detailed वीडियो चाहिए तो इस पर हमने particular वीडियो बना दी है जो आपको link description में मिल जाएगा और आपको i button पर भी show हो रहा होगा आप वहां से go through कर सकते हैं उसके बाद आप वापस ऊटी आ सकते हैं इसके लिए आप व से 20 रुपीज चार्ज करेंगे और आप उटी वापस आ सकते हैं उटी आकर आप अपनी स्कूटी से आप जा सकते हैं अवेलांच और एमेराल्ड लेक पर जो की अगेन एक hidden jam है उटी और अगर उटी के आपको और detailed वीडियो चाहिए तो इस पर भी हमने एक particular वीडियो बना बस और इस दिन आप कोईमबटूर से अपने घंतविय स्थान घ्रह स्थान की ट्रेन फ्लाइट या बस ले सकते हैं तो ऐसे आप चार दिन की यह वाली ट्रिप कंप्रीट कर सकते हैं अगर आपके पास एक दो दिन एक्स्ट्रा है तो आप कोईमबटूर की और भी इस प्रेसिज हैं कैसे इनको कवर कर सकते हैं इसकी हमने पूरी डिटेल्ड वीडियो बना दी है जो आपको आई बटन पर शो हो रही होगी और इसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है आप वहां से गूत्रू कर सकते हैं और आप चाहें तो ऊटी से मैसुन इसके लिए आपको पूरा एक दिन लगेगा ही लगेगा तो अगर आपके पास कुछ रिजर्व डेज हैं तो आप इन जगों को भी कवर कर सकते हैं ऐसे आप यह चार दिन की फुल पैक्ट आइटेंडरी बना सकते हैं दोस्तों आप बात करते हैं शॉपिंग की अगर आप आपको कोईमबटूर में शॉपिंग करनी है तो आप गांधीपुरम से शॉपिंग कर सकते हैं यहां पर आपको फ्ली मार्केट और कुछ आउटलेट्स भी दिख जाएंगे आप यहां से शॉपिंग कर सकते हैं अगर आपको उटी में शॉपिंग करनी है तो यहां पर प्रेंडिकल गार्डन के सामने ही तिबबत मार्केट है यहां से आप अथेंटिक वूलन कपड़े खरीद सकते हैं अब बात करें यहां पर नेट्वर्क की कोयमबटूर ऊटी और कुनूर यहां पर आपको एटल और जियो के काफी ठीक ठाक नेट्वर्क देखने को मिल जाते हैं लेकिन कोयमबटूर और ऊटी के रास्ते में आपको नेट्वर्क की थोड़ी कमी हो सकती है यहां पर नेट्वर्क बहुत ही कम रहते हैं और अगर बात की जाए लोकल्स की तो यहां पर आपको mostly लोग Hindi में बात करते हुए दिख जाएंगे यहां पर आपको mostly आटो वाले वेंडर्स यहां पर mostly लोग आपको Hindi बोलते हुए दिख जाएंगे और यहां पर Hindi इसीली समझ लेते हैं तो इतना Hindi language barrier नहीं है आप इसीली ट्रेवल कर सकते हैं अगर यहां पर बात की जाए फूड भी अगर आप साउथ हिंडियन लेते हैं तो यहां पर आपको 70-80 रूपीज पर डाइट इसीली मिल जाएगे लेकिन अगर आप नॉर्थ हिंडियन चाहते हैं तो आपको फूड तो मिल जाएगा लेकिन थोड़ा कॉस्टली पर सकता है 162-180 आपको पर डाइट पर सकती है तो आप उस चीज का थोड़ा ध्यान रखेगा दोस्तों आप बात करते हैं बजट की बजट में सबसे पहला इस्टे इस्टे आपको एक तो कोईंबर टूर में चाहिए और दो दिन का इस्टे आपको कूटी में लग सकता है इसके बाद है फूड फूड आपको अगर साउथ इंडियन चाहिए तो 70-80 पर डाइट मिल जाएगी नौर्थ इंडियन आपको थोड़ा महेंगा पढ़ सकता है इसके बाद है ट्रांस्पोर्टेशन अगर आ आप और आप सकता है और अगर आप स्कूटी से यह चीज़े कवर करता है तो आपको थोड़ा सा सस्ता पढ़ सकता है तो मैं मान के चल रहा हूं कि आप एट-लिस्ट दो जन्हें तो आएंगे ही आपको ये बजट अप्रॉक्शिमेटली पढ़ सकता है अब बात करते हैं य मिड मही तक अगर आप आते हैं तो यहां पर आपको मौसम बहुत साफ दिखेगा और आपको हिल्स से नीचे कोयमबटूर मेटूपल आयम ये सिटीज काफी किलियर दिखती हैं तो आप इसके वियू के लिए आना चाहते हैं तो आप अपरिल मिड से मिड मही में आ सकते हैं तो दोस्तो आशा करता हूँ आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी अगर पसंद आई तो इसे लाइक कीजिए और शेर कीजिए उनके साथ जो कोयमबटूर उटे और कुन्नो ट्रिप का प्लैन कर रहे हैं और अगर हमने कोई भी डिटिल देनी मिस कर दिया है तो आप ह आपको जल्द से जल्द एड़ोकेट रिप्लैंग ज़रूर देंगे वीडियो को एंट तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद अब मेरे साथ एक बार कमेंट में लिख दीजिए हर हर महातेव